नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc Tailor channel में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे जो रेडीमेड वाली डोरी होती है वो आप किस तरीके से इसमें फिट कर सकते हैं। देखिए रेडीमेड की जो डोरी होती है वो काफ़ी तरीके की आती हैं। एक आती है लेदर में, लेदर में आती है तो वो ज़्यादा अच्छी रहती है। और ये वाली मैंने अभी तक यूज नहीं करी है क्योंकि ये चिकनी बहुत है और इसमें जो है हम देखते हैं ये लगेगी उसके बाद कैसी चलती है। और लेदर वाली डोरी की तो अलग बात होती है, वो काफ़ी बढ़िया होती है, लेकिन वो भी कट जाती है जल्दी। अगर लेदर वाली डोरी अगर आपको ख़रीदना हो तो आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है Amazon का, तो आप वहां से बहुत ही बेस्ट वाली लेदर की डोरी खरीद सकते हैं। अब ये वाली लगाते हैं तो इसकी बात करते हैं तो ये काफ़ी मजबूत है क्योंकि ये प्लास्टिक में है और ये बहुत ज़्यादा मतलब टाइट तगड़ी है, एकदम बहुत ही ज़्यादा मजबूत, टूटने वाली ये नहीं है। लेकिन अब इसको देखते हैं ये अच्छी चलती है या नहीं चलती है। इसकी बात करें तो ये हमें मिली थी तीस रुपए की और ये जो है ये लगेगी या नहीं लगेगी, मुझे तो बहुत छोटी लग रही है। अब इसमें देखते हैं ये काम करेगी नहीं करेगी, तो चलिए आइए देखते हैं। तो ये वाली जो डोरी है अब हम इसमें लगाएंगे। अब ये वाली जो डोरी है ये हम इसमें लगाएंगे, लेकिन इसको हम काटेंगे नहीं क्योंकि मुझे नहीं लगता है ये पूरी तरीके से फिट होगी। क्योंकि लेदर वाली डोरी होती है तो उसे जितना चाहे उतना टाइट कर लो, अगर इसे हम काट देंगे तो जो है ये गड़बड़ हो जाएगी। तो अब देखते हैं इसको कैसे लगाना है। तो सबसे पहले जो है हम इधर साइड से यहाँ से निकालते हैं, नीचे से, नीचे से निकालते हैं, इधर से निकालते हैं और ये इधर से निकालते हैं। तो ये निकल गई। अब जो है हम इसको इसके तार में वायर में फिट करते हैं। तो अब देखते हैं ये, और इसको जो है हम दबा देते हैं, प्लास से दबा दें अगर आपके पास प्लास हो, कैंची से इसको मोड़ देते हैं इस तरीके से। तो इसको जो है हम प्लास से दबाते हैं। अब ये दब गई। अब हम इसको इसमें फिट कर देते हैं। दोस्तों देखते हैं नीचे हमारी फिट आ रही है नहीं आ रही है बिल्कुल। तो इसको इसमें फंदा पड़ गया है तो ये गड़बड़ हो गई है। इसको जो है अब हम सही करते हैं क्योंकि इसमें फंदा पड़ गया। ऊपर से निकाल लेते हैं एक मिनट।
ये इसका तार जो है पता नहीं कैसा है, ये टूट गया तार। तो ये तार तो गया टूट एक ही बार में। और जो है दूसरा अब हम देखते हैं इसमें क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि इसका तार तो गया टूट, तो हम क्या करेंगे, इसमें जो है ये रेशम का धागा इसमें बांध देंगे। तो हमें तो अटैच ही करना है, तो इस इससे हम जो है अटैच कर देंगे और इससे भी हमारी काफ़ी मजबूत रहेगी। तो दोस्तों हमारा इस तरीके से जो है ये, ये हम इसको टाइट करे दे रहे हैं, मतलब बांधे दे रहे हैं। तो ये भी रेशम है, ये भी रेशम है, तो काफ़ी मजबूती रहेगी। अब हम इसको लपेट देते हैं। इसको लपेटने के बाद अब जो है हम इसमें टाँकी लगा देते हैं। ओके, ये तो लग गया इस तरीके से। तो दोस्तों अब हम इसको चढ़ाते हैं और देखते हैं हमारी फिट हो रही बिल्कुल या नहीं हो रही। तो ये बिल्कुल सही है, फिट हो गई। अब इसको हम चलाते हैं। तो मुझे लगा था ये थोड़ी सी मतलब टाइट रहेगी, तो टाइट वाइट बिल्कुल नहीं। अब इसमें देखिए एक प्रॉब्लम है, ये देखिए स्लिप मार जाती है। जैसे कि हमने पहिया रोका, अब देखिए ये देखिए स्लिप गई।
हो सकता है आगे चल के सही हो जाए। अब ये चिकनी है अभी, जब इसमें धीरे धीरे से काली काली हो जाएगी, धीरे धीरे फिर जो है सही होएगी। लेकिन लेदर की क्या है, वो बिल्कुल चपक के एकदम चलती है, उसमें ये स्लिप नहीं होती है। और ये वाली जो डोरी है कपड़े की, ये भी बिल्कुल चपक के चलती है। तो ये भी काफ़ी अच्छी है, सही है, मतलब बस इसमें थोड़ी सी स्लिप मार जाती है। तो इन दोनों में से आप कोई सी खरीद सकते हैं, लेकिन ये मजबूत काफ़ी रहेगी, काफ़ी दिन तक चलेगी। लेकिन जो लेदर वाली होती है वो थोड़ी सी मजबूत कम होती है, क्योंकि ज़्यादा दिन नहीं चलती है, वो कट जाती है। कटती कहाँ से है, जहाँ से ये तार लगा था और ज्वाइंट हम कर रहे थे वहाँ से ही तार की जगह होती है, वहाँ पर जब उस पर लोड ज़्यादा पड़ता है तो धीरे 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 छेद उसका बड़ा हो जाता है और ये कट जाता है, तो वो प्रॉब्लम हो जाती है। बाकी वो बेहतरीन चलती है। तो इन तीनों डोरियों में से आप कोई सी भी बना सकते हैं, यानी कि ये वाली मोल ले सकते हैं, ये वाली घर पे बना सकते हैं। इसके वीडियो नहीं देखें तो प्राइवेट में आपको मिल जाएंगे। और जो है ये लेदर वाली आप Amazon से ख़रीद सकते हैं। तो अभी जाइए चेक करिए। तो दोस्तों वीडियो ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।